पी लिया करते हैं जीने की तमन्ना में कभी डगमगाना भी जरूरी है समखलने के लिए ये यूपी के मुजफर नगर के शराबी है कल तक जो लोगों के रहम पर पल रहे थे लोगडाउन के दोरान जो लोगों से मिले खाने को खा कर जिन्दा थे शराब की दुकान खुलते ही जैसे इनके जान में जाना गई खाने के पैसे तो नहीं थे लेकिन पीने के पैसे जरूर है सड़क किनारे पड़े इन शराबियों की वीडियो बताती है कि देश की अर्थविवस्था को सिर्फ अमीर ही नहीं सम्हालने की कोशिश कर रहे हैं ये गरीब भी हर दिन इस अर्थविवस्था को सुधारने के लिए अपनी जान की बाजी लगा देंगे खाना मिले ना मिले, सोने की जगह मयसर हो या ना हो, पीने को मिल जाए बस, और क्या चाहिए इन लोगों को देश की अर्थविवस्था को लड़ खडाते हुए सहारा भी दे दिया और 40 दिनों की प्यास भी बुझ गए इनके लिए स्थिती को देख कर यही लगता है कि लोगडाउन की सबसे बड़ी मार इन ही पर पड़े जब तक खाना नहीं था, अलग-अलग संस्थाओं ने पेड भर दिया और जैसे ही मैं खाना खुला, शराप से गले की प्यास बुझ गई अब सोचिए ज़रा, जो संस्थाएं रात दिन इनको खाना खिला रही थी, उनके दिल पर क्या बीत रही होगी सरदार बलजीत सिंग की बातों से आपको इनका दर्ग भी पता चल गया होगा अब आप खुझ सोचिए, 40 दिन तक बिना शराप के रहने वाले शराप के शोकी, शराप खरीदने के बाद इस कदर नशे में धुत हुए कि वो अपने घर का रास्ता भूल कर सडकों पर ही लेट कर सो गए ये वही लोग है जो कल तक मांग कर खा रहे थे और आज नशे में धुत पड़े हैं शायद ये भी देश की सेवा कर रहे हुए मुजफर नगर से नागरदच शर्मा की रुपोर